नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel the speed ANURAG sir में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग जो है कोरोना महामारी पर चर्चा करेंगे और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोरोना एक भयंकर रूप धीरे धीरे धारण कर रहा है, कई देशों को तबाह कर चुका है। ठीक, तो आज हम इस पर चर्चा करेंगे कि कोरोना क्या है, इसके क्या लक्षण हैं। ठीक, कोरोना क्या है, इसके क्या लक्षण हैं, पूरा विस्तार में हम लोग जो है एक प्रकार से एस्से पर चर्चा करेंगे कि अगर मान लीजिए कोरोना पर एस्से कहीं लिखना हो, किसी को दो चार किसी के सामने कुछ बताना हो कि कोरोना क्या है, ये कैसे होता है, तो <clears throat> हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा वीडियो को लाइक करना ना भूला कीजिए। अगर अच्छा लगा करे तो लाइक किया कीजिए, हम आप ही के लिए जो है बनाते हैं। जैसे कोरोना वायरस वैश्विक महामारी और पृथ्वी दिवस की प्रासंगिकता, तो मतलब प्रस्तावना क्या है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को महामारी घोषित कर दिया है। कोरोना वायरस बहुत सूक्ष्म लेकिन प्रभावी वायरस है। कोरोना वर्तमान में कोरोना वायरस द्वारा जनित COVID-19 नामक बीमारी से पूरा विश्व लस्त है। इसने एक भयंकर महामारी का रूप धारण कर लिया है। बड़े-बड़े सुविधा संपन्न देशों और आर्थिक व स्वास्थ्य ढांचा चरमरा गया है। मतलब कि विभिन्न देशों की आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो गई है, जो वहाँ की स्वास्थ्य व्यवस्था है वो भी जो है क्या हो गई है, खराब हो गई है। <clears throat> कोरोना के लक्षण क्या हैं, देखिए कोरोना के लक्षण हैं कि इस संक्रमण से बुखार, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, नाक बहना और खस, खराश, गले में खराश जो है, ये सब इसके लक्षण हैं। और जैसे क्या होता है कि सम, जैसी समस्याएं उत्पन्न होती हैं, कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से फैलता है। मतलब कि अगर किसी व्यक्ति को कोरोना हुआ है, उसके संपर्क में आप आएंगे तो आपको भी कोरोना हो सकता है। संक्रमित व्यक्ति के खांसने या छींकने पर छींटे निकलते हैं, किसी सतह पर गिरने से, जिसे छूने से दूसरे व्यक्ति को संक्रमण हो सकता है। ठीक, आगे देखिए, इस गंभीर मामले में यह अमोनिया कई अंग विफलता और मृत्यु का कारण बन सकता है। मतलब कि गंभीर मामलों में यह जो है अमोनिया नहीं होगा, यहाँ पे निमोनिया होगा, याद रखिएगा। निमोनिया कई अंग की विफलता और मृत्यु का कारण बन सकता है। जैसे किडनी फेल हो सकती है, किडनी से संबंधित जो है समस्या हो सकती है। तो आगे देखिए, COVID-19 ऊष्मायन अवधि को एक से चौदह दिनों के बीच माना जाता है। मतलब कि ये है कि COVID-19 जो है एक से चौदह दिन के भीतर रहता है, चौदह दिन के बाद जो है ये स्वतः ही समाप्त हो जाता है। संक्रमित रोगी भी स्पर्शोन्मुख हो सकते हैं, जिसका अर्थ है कि वे अपने सिस्टम में वायरस होने के बावजूद कोई लक्षण प्रदर्शित नहीं करते हैं। ठीक, तो ये थी हमारी कोरोना वायरस के लक्षण। स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। <clears throat> कोरोना वायरस का पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वायरस की उत्पत्ति, वायरस की उत्पत्ति कैसे हुई है? कोरोना वायरस की उत्पत्ति चीन के एक समुद्री भोजन बा, बाजार वुहान के बाजार में हुई थी। मतलब कि कोरोना वायरस की जो उत्पन्न हुई थी वो चीन में हुई थी और एक समुद्री भोजन का बाजार था वुहान, वहाँ पर हुई थी, जहाँ वन्य जीव अवैध रूप से बेचे जाते थे। ठीक, यहाँ पर इसकी उत्पत्ति हुई थी। आगे देखिए, इसका जो है बचाव क्या है कि डब्ल्यू एच ओ ने ग्यारह मार्च को वायरस को एक वायरस की एक वैश्विक महामारी घोषित किया था और कहा था कि ये फैलने और फैलाने के गंभीर स्तर से गहराई से चिंतित था। लोगों में स्वानीय सुरक्षा आयों का पालन करने का आग्रह किया जा रहा है। ठीक, उसके बाद और क्या कहा कि डब्ल्यू एच ओ ने, डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि डब्ल्यू एच ओ बुनियादी स्वच्छता की सिफारिश करता है, जैसे कि साबुन और पानी से नियमित रूप से हाथ धोना और छींकने व खांसने पर अपने मुंह की अपनी कोहनी या रुमाल से ढकना। अपने और दूसरों के बीच कम से कम एक मीटर की दूरी रखते हुए, खासकर अगर वे खांस रहे हैं तो और छींक रहे हैं तो अपने चेहरे, आँखों और मुंह को अनचाहे हाथों से छूने से बचें। मतलब कि <clears throat> अगर किसी व्यक्ति को कोरोना हुआ है, वो अगर खांस रहा है, छींक रहा है, तो आप जो है उसके संपर्क में ना आएँ, उससे एक मीटर की दूरी बनाकर रखें। फिर आगे देखिए, जिन लोगों को बुखार, कफ या सांस लेने में तकलीफ़ की शिकायत है, उन्हें मास्क पहनना चाहिए और डॉक्टर के पास जाना चाहिए। ठीक, अगर किसी व्यक्ति को कोरोना की शिकायत हो रही है या किसी व्यक्ति को नॉर्मल ही बुखार, कफ या सांस लेने में तकलीफ़ है, तो उसे क्या करना चाहिए, डॉक्टर के पास जाना चाहिए और लोगों से दूर रहना चाहिए। कोरोना से जल्द निजात पाने के लिए संदिग्धों की जांच भी बेहद ज़रूरी है, इसलिए आप लोग जो है घर में रहें, सुरक्षित रहें तथा घर में बैठकर ही अपना पढ़ाई करें। आवश्यक सेवाएं, आवश्यक सेवाएं जैसे मेडिकल, पुलिसकर्मी, सफाईकर्मी आदि के लोग स्वयं को जोखिम में डालकर मानवता की सेवा कर रहे हैं। हमें उनके प्रति अपना सम्मान प्रदर्शित करना चाहिए। यदि हम हम सभी साहस से सामना करें तो 135 करोड़ भारतीयों से इस युद्ध में कोरोना हारेगा, भारत जीतेगा। तो ये कोरोना पर एक टिप्पणी थी जो कि जो है हमारे द्वारा लिखी गई थी। और अब जो है ये आप लोग याद रखिए कि कोरोना विभिन्न देशों में, जब इटली जैसे, अमेरिका जैसे प्रसिद्ध और बाकायदे संपन्न देश में जो है ये हालत है, तो हमारे भारत में फिर क्या होगा आप सोच सकते हैं। इसलिए जो है आप लोग घर में रहें, सुरक्षित रहें और अपने आप को सेफ रखे रहें, ठीक। तो स्क्रीनशॉट आप लोग इसका ले लीजिए, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और ये देखिए कि आर एस अग्रवाल की जो मैथ की सीरीज चल रही है हमारी, उसमें इस समय सिंपल इंटरेस्ट चल रहा है। अगर आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक। तो धन्यवाद। अगर आपको लाइक अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा। ये एक निबंध है जो आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा।